सब्सक्राइब करने के बाद मैंने नमक मिर्च और वहां के बिसेश प्रकार के गोपनिय मसाला यहां पे मिक्षप करके दो मिनट के लिए इनको ऐसे छोड़ देता हूं और यहां पे मैं थोड़ा सा पानी इसको बॉयल करने के लिए रख देता हूं जब तक यह मसाला इसमें बिलकुल मिक्षप हो जाता है तक तक मैं थोड़ा पानी बॉयल करता हूं दोस्तों फैनली हमारा पानी में उबाल आ चुका है लगवक एक बड़ा गिलास हमने पानी वोयल किया है यहां पर और यह रॉम मेट्रियल हम ऐसे पकटके जो तयार हो चुका है लगवक फैनली बन चुका है तयार हो चुक है हम इसमें डाउते हैं फैनली लगवग हमारा रो मेट्रियल तयार होने वाला है और जो ये आप मेरे हाथ में देख रहे हूंगे बेलन टैफ का ये विशेश प्रकार का ये हमारा एक भोटिया इस्टिक होता है जो कि इसको मिक्षफ करने के लिए इस तरह की विधी अपनानी चाहिए जिससे की पु रो मेट्रियल को मिक्षफ करने और पांस से दस मिनट हलके से लो फ्रेम आज में इसी तरह से घुमाते रहना है रो मेट्र लगभक पूर्ण अवस्ता में तयार हो चुक है इसके बाद हम आधा घंटा इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे आदा गंटा इसको ठंडा होने के बाद इसके गोले बनाने के बाद इसमें अपने विशेश परकार के ब्यांग जीरा जिसको बोलते हैं जीरा पहाडी जीरा तो नहीं बोलेंगे बॉर्डर चेत्र में ये बहतायात मात्रा में फाया जाता है और और अस्तिय घूर से भरपूर है तो हम भ्यांग जी रगा अपने लोकल सश्रो के तेल के साथ तड़का मार के इसको छोका जाएगा और उसका स्वात लिया जाएगा जो कि मैंने विश्ले वीडियो इस तरह के लोकल और वोर्डर चेत्र के सर्जयों के रूप में जो अपनाया जाता हमारा विशेश और अस्दिय गुणों से भरपूर भ्यांजन का भी बनवाने हो तो आप लोगों को शो फिलीज बिनती है कि तिरंगा बीके म्यूजिक पर सर्च मार कर आप हमसे संपर्क क सकते हैं और मेरा मोबैल नमबर है 9458933080 तो इस मोबैल नमबर पर भी संपर्क कर शकते हो आप तो आपको हम और भी इस तरह के विशेश और दिये गुणों से भरपूर भ्यांजन बनाने का तरीका बताते रहेंगे थैंक्यू जय हिंग जय भारत जय उत्राखंड थैंक्य कि म्यूजिक आपके लिए ला रहा है तुरंक अगले सप्ता में नीकी घाटी क्योंकि उसका ब्यूडियो थोड़ा बीच में खराब हो चुकता है इस कारण विलम के लिए मैं शमा का प्रार्थी रहूंगा और साथ मैं साचा बदरिनाथ आपका इंतजार कर रहा है गड़ शमाने ती है जए बागे आपक चानल के माधियो से बता है स्था श्ट्ट रहूंगा जया इंचर अबाराद चाहु przyोड़ी का रहा ह।